आदाब, thestraightline में आप सबका स्वागत है। मेरे पीछे इस Maharaja Hari Singh Park को देख सकते हैं। ये सारे पार्क की दीवार है जो बनाई गई थी, ठीक है। और इस पार्क की दीवार की आप हालत देखें कि इसमें कितना अच्छा मटेरियल लगाया गया था कि ये दीवार पूरी की पूरी जो है वो टूट गई है। आपने इससे पहले जो है बिल्कुल बस स्टैंड के सामने आपने देखा होगा, वहाँ पे भी ऐसी ही एक दीवार बनाई गई थी जो दीवार टूट गई थी। लेकिन क्या दीवार के टूटने के बाद उन इंक्वायरियों का कुछ होता है या उनका कुछ अता पता होता है या उनके ऊपर कोई एक्शन होता है? आप देख सकते हैं ये पूरी की पूरी दीवार में अगर आप सीमेंट देखें जो अंदर लगा हुआ है, ये देखें आप, ठीक है, ये जो है कितना थर्ड ग्रेडेड है और इसकी ऐसी हालत है कि ये पूरी की पूरी दीवार जो है ढह चुकी है। और ये पूरी की पूरी दीवार जो है कम से कम 100 से 200 मीटर की दीवार है, जिसके ऊपर लोहा लगाया गया है और इसके साथ पेड़ लगे गए हैं, लगाए गए हैं। जब हमने यहाँ के गार्डों से पूछा कि ये कैसे टूटा, तो उन्होंने कहा एक हवा का झोंका आया और हवा के झोंके की वजह से ये टूट गया। लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि जब इस दीवार को बनाया गया, इस दीवार को बनाने के बाद जो इंजीनियर यहाँ पे काम कर रहा था, जिस बंदे ने जो है इसकी बाज़ाब्ता इंस्पेक्शन की, जिसने इस बिल को पास किया, जिसने इस दीवार को पास किया, क्या उसको मालूम नहीं था कि इस दीवार के ऊपर जो लोहा लगाया गया है वो कितना बार सह सकता है? क्या इस दीवार में उतना पोटेंशियल है कि वो इस ख़ास तौर पे इस लोहे को बर्दाश्त कर पाएगा? ये सारी बातें अगर उन्होंने नहीं सोची थी तब जाके ये दीवार जो है अभी टूटी हुई है। और इस दीवार की टूटने की वजह से इस पार्क का कितना नुकसान हुआ है आप देख सकते हैं। करोड़ों का पार्क बनाया गया है, लाखों की दीवार बनाई गई है और इस लाखों की दीवार का हाल आज ये है। हमारा सवाल ये है, क्या इस दीवार के टूटने के बाद जिस भी कॉन्ट्रैक्टर ने इस दीवार को बनाया है, क्या उसके ऊपर कोई कार्रवाई होगी? क्या उसके ऊपर कोई कमेटी बैठेगी जो कमेटी उसके बाद कोई फुल प्रूफ आंसर्स देगी कि ये दीवार टूटी क्यों और इस दीवार में जो मटेरियल लगाया गया था क्या वो सब स्टैंडर्ड मटेरियल था? जम्मू के लोगों का जो टैक्स जो बाज़ाब्ता वो पे करते हैं, उस टैक्स से जो ये चीज़ें बनती हैं और उसके बाद इनका जो ये हाल होता है, क्या जम्मू के लोगों का उस टैक्स का जवाब मिलेगा कि भाई उनका पैसा कहाँ लगाया जा रहा है और किस तरीके से लूट खसूट हो रही है? तो जम्मू कश्मीर जब से 370 हटाया गया है तब से जो है जितने भी गवर्नर यहाँ आए, वहाँ जो है लेफ्टिनेंट गवर्नर मनो मनोज सिन्हा है, क्या मनोज सिन्हा जी, क्या एंटी करप्शन ब्यूरो इसके ऊपर कोई संज्ञान लेगी? क्या दो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई हैं जिसमें ये बताया गया है कि किसी को भी नहीं छोड़ा जाएगा, सबसे हिसाब लिया जाएगा, क्या इस दीवार का भी हिसाब लिया जाएगा? ये सब सवाल हम इसलिए पूछ रहे हैं क्यों? क्योंकि इस दीवार के ऊपर लाखों पैसा लगाया गया, सरकारी पैसा लगाया गया, लोगों का पैसा लगाया गया और आज ये दीवार टूट गई है। और जब सवाल पूछा जाता है क्यों टूटी, हवा के झोंके की वजह से टूटी, तो क्या इन दीवारों को बनाने से पहले हवा के झोंकों का ख्याल नहीं रखा जाता है? आप जुड़ते रहें thestraightline के साथ, देखते रहें thestraightline। हम ऐसी खबरों से आपको रूबरू करवाते रहेंगे।